Hello students, welcome again to learn with Didhiman. तो जैसा कि आज आप लोगों का टेस्ट है, ये टेस्ट नंबर थ्री है History का, संपूर्ण क्लास एट्थ का। तो आप लोगों ने जम के तैयारी कर ली होगी और ये कोई छोटी मोटी तैयारी नहीं हो रही है आपकी, इसका अंदाज़ा आपको नहीं है कि आप लोग कितने अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहे हो। अगर आप सिक्स से लेकर टेंथ क्लास तक की संपूर्ण History, ज्योग्राफी, सिविक्स आप कर लेते हो, क्योंकि जीके आपकी कहीं भी पूछी जाती है, क्वेश्चन आपके यही होते हैं, घुमा फिरा कर बस क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए अपने इसी तैयारी को हम आगे बढ़ाते हुए करते हैं। जो बच्चे इन बुक्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं वो इसका लॉस जो है वो अपने एग्जाम में देखेंगे। तो आप लोग जो है जो भी इनको पढ़ रहे हैं आपको इसका प्रॉफिट बहुत अच्छे से मिलने वाला है। क्वेश्चन वन है, औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? ऑप्शन ए है 1724 ईस्वी में, 1707 ईस्वी में, सोलह सौ सत्तानवे ईस्वी में या 1702 ईस्वी में। तो मैं वेट कर रही हूँ आपके आंसर का, आप फटाफट से अपना आंसर जो है वो टिक करिए। बहुत ही ईमानदारी से करना है आपको ये काम, क्योंकि आप ये खुद अपने लिए कर रहे हैं। तो इसका आंसर होगा 1707 ईस्वी। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, मुगलों के पतन का प्रमुख कारण क्या माना जाता है? मुगलों के पतन का प्रमुख कारण क्या माना जाता है? ऑप्शन ए है अंग्रेजों के कारण, कमजोर शासक, जो मुगल शासक थे वो कमजोर हो गए थे इस वजह से, मराठों की शक्ति के उद्भव से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ध्यान देना है यहाँ पर मुगलों के पतन का प्रमुख कारण पूछ रहे हैं। तो इसका सही आंसर होगा मराठों की शक्ति के उद्भव को मुगलों के पतन का प्रमुख कारण माना जाता है। मुगल काल में कौन सी यूरोपीय जाति सर्वप्रथम भारत आई थी? पुर्तगाली, अंग्रेज, फ्रांसीसी या डच? तो इसका सही आंसर होगा पुर्तगाली। मुगल काल में कौन सी यूरोपीय जाति सर्वप्रथम भारत आई थी? तो भारत आने वाली सबसे पहली यूरोपीय जाति थी पुर्तगाली और सबसे अंतिम थी फ्रांसीसी। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? ऑप्शन देखिए, 1702 ईस्वी में, 1802 ईस्वी में, सत्रह सौ चौवन में या सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में।
इसका सही उत्तर है, बिल्कुल सही लगाया होगा आप लोगों ने, 1761 ईस्वी में। नेक्स्ट है, प्लासी का युद्ध कब व किसके बीच हुआ? प्लासी का युद्ध कब व किसके बीच हुआ? 1761 ईस्वी में अंग्रेज सेनापति रॉबर्ट क्लाइव व मीर कासिम के बीच। 1761 ईस्वी में ही अंग्रेज सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और मीर जाफर के बीच, या रॉबर्ट क्लाइव सिराजुद्दौला के बीच में सत्रह सत्तावन, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो प्लासी का युद्ध जो है वो कब होता है, किसके बीच में होता है? तो बिल्कुल सही सोच रहे हो आप सभी कि प्लासी का युद्ध होता है सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अंग्रेज सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, मैसूर के साथ अंग्रेजों की अंतिम जंग कब व कहाँ हुई? ऑप्शन है तीन मई सत्रह सौ निन्यानवे में, चार मई सत्रह सौ निन्यानवे, एक मई सत्रह सौ निन्यानवे या दो मई सत्रह सौ निन्यानवे और श्रीरंगपट्टनम में। तो इनमें से सही उत्तर क्या होगा कि मैसूर के साथ अंग्रेजों की अंतिम जंग कब और कहाँ हुई? तो इतना तो हमें ऑप्शन देख के पता ही लग रहा है कि वह श्रीरंगपट्टनम में हुई थी, लेकिन डेट जो है वो कौन सी होगी? तो बिल्कुल सही आंसर होगा इसका चार मई सत्रह सौ निन्यानवे। क्वेश्चन सेवन, भारत में पाँच स्थानों पर वैधशाला व जंतर मंतर किसने बनवाई? मिर्जा राजा जयसिंह, सवाई प्रताप सिंह, अमर सिंह और सवाई जयसिंह। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। इसका आंसर होगा सवाई जयसिंह। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन देखिए, मिर्जा राजा जयसिंह, सवाई प्रताप सिंह, अमर सिंह या सवाई जयसिंह। बहुत ही ध्यान से आप इसका आंसर देंगे क्योंकि छोटी सी मिस्टेक है वो आपका आंसर रॉन्ग करवा सकती है। और इसी तरीके से एग्जाम में आप, आपके सामने क्वेश्चन होता है और ऑप्शन होते हैं तो आपको सही लगाना होता है कि हवा महल का निर्माण किसने करवाया। Answer is Sawai Pratap Singh. Next है क्वेश्चन नाइन, गंधर्व बाईसी जैसे विद्वान किस शासक के दरबार में रहते थे? गंधर्व बाईसी जैसे विद्वान किस शासक के दरबार में रहते थे? मिर्जा राजा जयसिंह, सवाई जसवंत सिंह, सी है अमर सिंह और सवाई प्रताप सिंह।
तो इसीलिए मैं आपसे कहती हूँ कि rbse की बुक जो है वो आप बहुत अच्छे से देखिए, ध्यान से देखिए, बार बार रिवाइज करिए। एक बार दो बार पढ़ने से इतने अच्छे से याद नहीं होती है, जितनी बार आप इसे पढ़ेंगे ये आपको इतने अच्छे तरीके से याद हो जानी चाहिए कि एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आप गलत ना कर पाएं। तो इसका सही आंसर होगा सवाई प्रताप सिंह। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, गोद निषेध नीति किसने चलाई थी? गोद निषेध नीति किसने चलाई थी? लॉर्ड वेलेजली ने, लॉर्ड कैनिंग ने अठारह सौ सत्तावन में, लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ अड़तालीस में या लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अठारह सौ सत्तानवे में। तो हमने बहुत ही अच्छे से ये नाम पढ़े होते हैं, लेकिन फिर भी हम कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि हम एक या दो बार पढ़कर छोड़ देते हैं। इसीलिए मैं आपसे कहती हूँ कि जितना ज़्यादा रिवाइज करोगे तो ये आपके उतने ही ज़्यादा काम आएंगे। तो गोद निषेध नीति चलाने वाले थे लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है इलेवन, लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि कब चलाई थी? सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, सत्रह सौ सत्तानवे ईस्वी में, अठारह सौ अट्ठानवे में या सत्रह सौ छियानवे ईस्वी में। लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि कब चलाई थी? तो इतना तो हमें पता चल गया है कि लॉर्ड वेलेजली ने सहायक संधि चलाई थी, तो वो डेट है सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, डूंग जी कहाँ के सेनापति थे? डूंग जी कहाँ के सेनापति थे? जालोर के, बांसवाड़ा के, डूंगरपुर के और डी है सीकर के। इसका सही आंसर होगा सीकर के। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, किस मुगल बादशाह के नेतृत्व में इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को भारत में क्रांति शुरू करनी थी? ऑप्शन देखिए, औरंगजेब, फर्रुखसियर, जहांगीर और बहादुर शाह जफर। तो देखिए आंसर मेरे बताने से पहले आप लोग टिक कर लिया करिए, क्योंकि इतना ही समय आपको एग्जाम में मिलता है। तो किस मुगल बादशाह के नेतृत्व में भारत में जो क्रांति शुरू हुई थी इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन को, इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन जो है शुरू करनी थी, लेकिन पहले ही स्टार्ट हो गई थी। तो बादशाह कौन थे वो? बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट है, बैरकपुर की छावनी में सैनिकों को चर्बी चढ़े कारतूस कब वितरित किए गए थे? ऑप्शन देखिए, अट्ठाईस मार्च अठारह सौ सत्तावन, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन, उनतीस अप्रैल अठारह सौ सत्तावन और उनतीस मई अठारह सौ सत्तावन।
तो सही आंसर होगा उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन। नेक्स्ट है फिफ्टीन, मांडला जो यूपी में है, क्रांति का नेतृत्व किसने किया? कुंवर सिंह ने, जगदीश सिंह ने, रानी अवंतीबाई ने और बेगम हजरत महल ने। तो इसी वजह से मैं आपको जब test series करवाई मैंने आपको सिक्स से टेन तक की, तो वहाँ मैं ऑप्शन इसी वजह से नहीं देती थी क्योंकि वहाँ पर आपको तुक्का लगाने के बारे में नहीं सोचना पड़े। तो क्योंकि आपने इसको याद किया है तो आप इन चारों में से फटाफट बता दोगे। Answer is Rani Avanti Bai. Next है सिक्सटीन, बादशाह बहादुर शाह जफर की मृत्यु के बाद बादशाह के परिवार को लाल किले से निकालकर कहीं और बसाया जाएगा, तो यह किसने कहा था? लॉर्ड वेलेजली ने, लॉर्ड कैनिंग ने, लॉर्ड डलहौजी ने या लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने? देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है ये, एग्जाम में आने वाली लाइन है। तो इसका सही आंसर है लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी का कहना था कि बहादुर शाह जफर की मृत्यु के बाद बादशाह के परिवार को लाल किले से निकालकर कहीं और बसाया जाएगा। नसीराबाद में तैनात पंद्रहवीं नेटिव बंगाल इन्फेंट्री के सैनिकों ने अपने अधिकारियों पर हमला कब किया था? तीन मई अठारह सौ सत्तावन को, अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन को, पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को या इक्कीस अक्टूबर को? कहाँ पर? नसीराबाद में। तो इसका राइट आंसर है अट्ठाईस मई अठारह सौ सत्तावन। नेक्स्ट है, आउवा के कुशाल सिंह और जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस के बीच अठारह सितंबर अठारह सौ सत्तावन के युद्ध को किस नाम से जाना जाता है? चैलवासा का युद्ध या गोरे काले का युद्ध, बिठौड़ा का युद्ध, प्लासी का युद्ध या बक्सर का युद्ध? तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन तो वैसे ही रॉन्ग हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की बात कर रहे हैं, तो प्लासी का और बक्सर का युद्ध ये तो बिल्कुल रॉन्ग हो जाते हैं, क्योंकि प्लासी का जो है वो हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में, बक्सर का सत्रह सौ चौसठ। तो अब इन दोनों में से आपको बताना है।
सही आंसर है चैलवासा का युद्ध या गोरे काले का युद्ध। देखिए, जरूरी नहीं है कि जो क्वेश्चन मैंने आपको लिखा है यही आपके एग्जाम में पूछा जाए। एग्जाम में इसी को घुमाकर पूछ लिया जाएगा कि चैलवासा का युद्ध किन किन के बीच में हुआ था या चैलवासा का युद्ध, गोरे काले का युद्ध कब हुआ था, और ये भी पूछा जा सकता है कि चैलवासा के युद्ध को अन्य और किस युद्ध के नाम से जाना जाता है। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में एजीजी किसे नियुक्त किया गया? मैकमेसन, लॉर्ड कैनिंग, सावर्स या पैट्रिक लॉरेंस। तो आपने अपना आंसर लगा लिया होगा। इसका सही आंसर होगा पैट्रिक लॉरेंस। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी, अठारह सौ सत्तावन में राजस्थान का भामाशाह किसे कहा जाता है? कमरचंद भाटिया, नानक जी, अमरचंद भाटिया या कल्ला जी। बिल्कुल आपने जो सही सोचा है वही इसका आंसर है और सभी का ये आंसर सही होगा, अमरचंद भाटिया, जो कि एक व्यापारी थे। राजा राममोहन राय का जन्म कहाँ हुआ? राजा राममोहन राय का जन्म कहाँ हुआ था? बंगाल के जमींदार ब्राह्मण परिवार में, कलकत्ता के जुलाहे परिवार में, उड़ीसा के जमींदार परिवार में या बिहार के जुलाहे परिवार में? आंसर इज बंगाल के जमींदार ब्राह्मण परिवार में। नेक्स्ट है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? हरविलास शारदा ने, रामचरण ने, ज्योतिबा फूले ने या स्वामी विवेकानंद जी ने? सत्य शोधक समाज की स्थापना, तो इसका सही उत्तर है, अगर वाकई में आपने अच्छे से याद किए हैं तो आपको तीन या चार सेकंड से ज्यादा का टाइम नहीं लगता है। आंसर है ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री, रामकृष्ण परमहंस ने स्वामी विवेकानंद का नाम क्या रखा था? रामकृष्ण परमहंस ने स्वामी विवेकानंद का नाम क्या रखा था? विविदिशानंद, मूल शंकर, करमचंद या रामानंद? तो क्या रखा था रामकृष्ण परमहंस ने स्वामी विवेकानंद का नाम? इनके ही गुरु थे ये। इसका सही आंसर होगा विविदिशानंद। नेक्स्ट है, स्वामी विवेकानंद ने अमेरिका के किस शहर में धर्म सम्मेलन में भाग लिया? लंदन के धर्म सम्मेलन में, शिकागो के धर्म सम्मेलन में, पेरिस के धर्म सम्मेलन सम्मेलन में या नेपाल के धर्म सम्मेलन में? किसने? स्वामी विवेकानंद जी ने। तो देखिए क्वेश्चन में ही आंसर छपा हुआ है। यह आंसर होगा शिकागो के धर्म सम्मेलन में, क्योंकि शिकागो कहाँ है? अमेरिका में। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव, स्वामी दयानंद सरस्वती ने परोपकारिणी सभा का की स्थापना कहाँ की? अठारह सौ तिरासी में उदयपुर में, अठारह सौ तिरासी में बीकानेर में, अठारह सौ तिरासी में राजसमंद में और अठारह सौ तिरासी में चित्तौड़गढ़ में। इसका मतलब स्वामी दयानंद सरस्वती जी राजस्थान आए थे। तो परोपकारिणी सभा की स्थापना उन्होंने कहाँ की? सही आंसर है उदयपुर में अठारह सौ तिरासी में। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, बांसवाड़ा में मानगढ़ पहाड़ी पर चल रही गोविंद गुरु की सभा अंग्रेजी सेना ने कब आक्रमण किया? बांसगाड़ा बांसवाड़ा में मानगढ़ पहाड़ी पर गोविंद गुरु जी ने जो सभा का आयोजन किया था, तो वहां अंग्रेजी सेना ने आक्रमण कब किया? 1916 ईस्वी में, 1912 ईस्वी में, 1913 में या 1914 ईस्वी में? बांसवाड़ा में मानगढ़ पहाड़ी पर चल रही गोविंद गुरु की सभा अंग्रेजी सेना ने कब आक्रमण किया? तो कब आक्रमण किया था? 1916 ईस्वी में, 1912 में, 1913 में या 1914 में? तो फटाफट से इसका आंसर जो है वो आप लगाइए। इसका सही आंसर है 1913 ईस्वी में। नेक्स्ट है, राजस्थान में उन्नीस सौ उनतीस में किसके प्रयासों से बाल विवाह पर रोक लगाई गई? चलिए ऑप्शन देखते हैं, हरविलास शारदा, राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती या स्वामी विवेकानंद जी। तो बिल्कुल आंसर होगा हरविलास शारदा। 28 क्वेश्चन, 1717 ईस्वी में किस मुगल सम्राट ने अंग्रेज कंपनी को फरमान दिया?
अकबर ने, फर्रुखसियर ने, औरंगज़ेब ने या जहांगीर ने? तो व्यापार के लिए 1717 ईस्वी में किस मुगल सम्राट ने अंग्रेज़ी कंपनी को व्यापार करने का फरमान दिया कि बस अब आप आइए और व्यापार आप कर सकते हो? अकबर ने, फर्रुखसियर ने, औरंगज़ेब ने या जहांगीर ने? 1717 ईस्वी में। आंसर है इसका फर्रुखसियर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद भारत का प्रथम वायसराय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord Hardinge, Patrick Lawrence, Lord Curzon या लॉर्ड कैनिंग? तो थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कौन थे वायसराय जो कि भारत के तो प्रथम वायसराय थे और यही अंतिम गवर्नर जनरल थे। आंसर है इसका Lord Canning. Question thirty, Montagu Chelmsford अधिनियम किस एक्ट का नाम है? चलिए ऑप्शन देखते हैं। 1978 का वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम, 1919 का भारत सरकार अधिनियम, 1919 का रॉलेट अधिनियम या 1955 का भारत सरकार अधिनियम। तो इनमें से सही उत्तर आपका क्या होगा? मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम किस एक्ट का नाम है? तो सही आंसर आपने लगा लिया होगा। बिल्कुल इसका सही आंसर होगा 1919 का भारत सरकार अधिनियम। नेक्स्ट है क्वेश्चन 31, किस एक्ट के बारे में कहा गया है कि यह इतना अधिक खतरनाक एक्ट था कि इसने देसी भाषा के समाचार पत्रों की स्वाधीनता पर रोक लगा दी? तो ऐसा कौन सा एक्ट था? 1878 का वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम, 1935 का भारत सरकार अधिनियम, 1919 का रॉलेट एक्ट अधिनियम, 1955 का भारत सरकार अधिनियम। तो कौन सा होगा? आंसर is 1878 का वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम। नेक्स्ट देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन देखते हैं, ए ओ ह्यूम, व्योमेश चंद्र बनर्जी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी या सरोजनी नायडू। तो ये सभी राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंधित हैं।
तो सही आंसर होगा जो आप सभी जानते हो और आप सभी ने सही भी लगाया होगा, आंसर है व्योमेश चंद्र बनर्जी। ये प्रथम अध्यक्ष थे किसके? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। नेक्स्ट है, मराठा व केसरी लेख किसने लिखे? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी या विपिन चंद्र पाल? मराठा व केसरी लेख किसने लिखे? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी या विपिन चंद्र पाल? तो सही आंसर है इसका बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट है, स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह कथन किसके हैं? ऑप्शन देखिए, लाला लाजपत राय, महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक या सरोजनी नायडू। तो ये कथन किसके हैं कि स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। तो इसका आंसर है बिल्कुल, इसका सही आंसर है बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ व गोली चलाने का आदेश किसने दिया? 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर द्वारा, 13 अप्रैल 1919 को लॉर्ड डलहौजी द्वारा, 15 मई 1919 को लॉर्ड डलहौजी द्वारा या 12 अप्रैल 1919 को जनरल डायर द्वारा। तो इनमें से फटाफट लगाइए अपना सही उत्तर, जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो इसका सही आंसर होगा, क्या ऑप्शन बी होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 13 अप्रैल 1919 को जनरल डायर। साइमन कमीशन की सदस्य संख्या कितनी थी? साइमन कमीशन की सदस्य संख्या कितनी थी? 4 सदस्य, 5 सदस्य, 6 सदस्य या 7 सदस्य? तो इसका सही आंसर है 7 सदस्य। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर नामक पुस्तक किसने लिखी जिसे बाद में अंग्रेजों ने प्रतिबंधित कर दिया? तो किसकी पुस्तक का नाम है अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर? बाल गंगाधर तिलक, विनायक दामोदर सावरकर, हरविलास शारदा या इनमें से कोई नहीं? तो इनमें से किसकी पुस्तक का नाम है अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता समर?
तो इसका सही आंसर होगा ए होगा, बी होगा, सी होगा या कोई नहीं होगा। इसमें आंसर है सही विनायक दामोदर सावरकर। चेतावनी रा चुंगटिया के रचयिता कौन थे? कौन थे चेतावनी रा चुंगटिया के रचयिता? अमर सिंह बांठिया, जोरावर सिंह, कुशाल सिंह या केसरी सिंह बारहठ। कौन थे चेतावनी रा चुंगटिया के रचयिता? तो सही आंसर है इसका केसरी सिंह बारहठ। नेक्स्ट है, संविधान सभा में सदस्य संख्या थी, कौन सा कथन सत्य है? दो सौ बानवे सदस्य ब्रिटिश शासित प्रांतों से थे, चार सदस्य चीफ कमिश्नर शासित प्रांतों से थे, तिरानवे सदस्य देसी रियासतों से थे या उपरोक्त सभी। तो संविधान सभा में सदस्य संख्या थी, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो इनमें से सही आंसर क्या होगा? तो ये सभी जो हैं कथन सत्य हैं, ठीक है, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, संविधान सभा के निर्माण में कितना समय लगा? तो देखिए आपकी History में भी पॉलिटी के क्वेश्चन थे, कितना समय लगा? दो वर्ष नौ माह अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठाईस दिन या तीन वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। तो फटाफट से इसका आंसर बताना है आपको, संविधान सभा के निर्माण में कितना समय लगा? तो इसका सही आंसर होगा दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। संविधान सभा में किस प्रांत के सदस्यों ने भाग नहीं लिया? संविधान सभा में किस प्रांत के सदस्यों ने भाग नहीं लिया था? अवध ने, बंगाल ने, हैदराबाद ने या उड़ीसा ने? तो किस प्रांत के सदस्यों ने भाग नहीं लिया था? इसे मैंने बार बार बताया था आपको जब चैप्टर करवाया था। तो इसका सही आंसर होगा हैदराबाद। नेक्स्ट है 42, किस अंग्रेज अधिकारी की अध्यक्षता में भारत व पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण हुआ? तो उस अंग्रेज अधिकारी का नाम आपको बताना है। मैकमोहन, रेडक्लिफ, मॉन्टेग्यू या इनमें से कोई नहीं। भारत व पाकिस्तान की सीमा का निर्धारण, तो इसका सही आंसर है रेड क्लिफ। नेक्स्ट है, चंदवरदाई का जन्म कहाँ हुआ? चंदवरदाई का जन्म कहाँ हुआ? पंजाब में 1155 में, उत्तराखंड में 1133 में, लाहौर में 1148 में या राजस्थान में 1150 ईस्वी में। तो चंदवरदाई का जन्म जो है वह कहाँ हुआ? इसका सही उत्तर है लाहौर में 1148 ईस्वी में। नेक्स्ट है, खंड खादकम नामक ग्रंथ की रचना किसने की? खंड खादकम नामक ग्रंथ की रचना किसने की? ब्रह्मगुप्त ने, माघ ने, कालिदास ने या आर्यभट्ट ने? खंड खादकम नामक ग्रंथ की रचना किसने की? ब्रह्मगुप्त, माघ, कालिदास या आर्यभट्ट? इसका सही उत्तर है ब्रह्मगुप्त ने। नेक्स्ट है, महाकवि माघ कहाँ के थे? महाकवि माघ कहाँ के थे? जालौर के, सीकर के, राजसमंद के या उदयपुर के? महाकवि माघ कहाँ के थे? जालौर के, सीकर के, राजसमंद के या उदयपुर के? तो आंसर सही है इसका जालौर के। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था। तो 45 में से आपने कितने सही किए हैं, एक तो आपको ये बताना है। और मैं आपको बार-बार यही बोलती हूँ कि बार-बार वीडियोस को देखिए, तभी आपको इसका लाभ जो है वो मिल सकता है, क्योंकि एक दो बार देखने से कभी भी कोई चीज़ इतने अच्छे तरीके से याद नहीं होती है। प्रैक्टिस करने से आपको ही फ़ायदा होगा। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट टेस्ट के साथ। Thank you.